थोड़ा एग्जिट पे बात करते हैं कि अल्टीमेटली एक हो गया बाय एंड होल्ड लेके भूल जाओ। अभी दुनिया थोड़ी डिफरेंट हो गई है तो माइंड में अब वो एग्जिट वर्ड आने लग गया है कि क्या पता क्या होगा दुनिया में।
बिल्कुल।
It has become so disruptive and unpredictable.
बिल्कुल।
तो एग्जिट कैसे करे इंसान? क्योंकि बिजनेस को देख के एग्जिट करना सवा मुझे सवाल लगता है कि क्वार्टरली रिजल्ट आएगा उसके बाद पता लगेगा, तब तक तो भाव को जो करना है वो कर चुका है। बिकॉज जिन जिनको ज़्यादा इंटेलिजेंस है या जिनको ज़्यादा अंदर की खबर है उनको पता लग जाता है कि गड़बड़ चल रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो आप भाव बता देता है कई बार।
भाव भाव बताता है कई बार।
तो हम लोग मोमेंटम वाले तो क्या है, हमको पता है कि ये प्राइस टूटेगा तो बेच देना एक बार, बट जो इन्वेस्टिंग करते हैं वो लोग कैसे एग्जिट बनाते हैं?
तो मैं वापस उसी पे आऊँगा जो मैंने आपको पहले बोला, कोर और सैटेलाइट पे। कोर पोर्टफोलियो में आप गोल बेस एग्जिट करिए, भाव के बेस पे एग्जिट मत करिए।
अच्छा।
जैसे आपका गोल था कि 10 साल बाद मेरा कॉर्पस जो है मुझे लेट्स से 10 साल बाद 1 करोड़ रुपए चाहिए, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, आपने स्टार्ट किया अमाउंट, तो जैसे ही वो गोल नज़दीक आने लगे, एग्जैक्ट उसका वेट मत करिए, धीरे धीरे उस उसको जिसे हम सिस्टमेटिक विड्रॉल भी बोलते हैं, आप शुरू कर सकते हैं।
हाँ, हाँ, हाँ। बट अगर मेरा गोल पूरा ही नहीं हो पा रहा है, वो पोर्टफोलियो मैंने गलत बना दिया या कुछ ऐसे स्टॉक मेरे पास है जो मुझे उस गोल तक लग नहीं रहा कि ले जा पाएंगे।
सही काम करने का कोई भी गलत वक्त नहीं होता है, तो गलती है तो इमीडिएटली करिए, चाहे वो बुल मार्केट है बियर मार्केट है, अगर गलती हो गई है उसको एक्नॉलेज करिए, और जिसने गलती एक्नॉलेज कर ली उसने आधी जंग वैसे ही जीत ली।
हाँ।
तो एक कोर पोर्टफोलियो को गोल के पास आप एग्जिट करिए, जैसे जैसे आपका गोल आता जाए आप उतना कैश में आते जाइए, उस पैसे को लिक्विड या फिक्स डिपॉजिट में आप ट्रांसफ़र कर दिए। इवेंट रिस्क मत रखिए कि मैं फाइनल दिन, मान लीजिए मुझे रिटायर होना है दस अप्रैल को 2023 में, तो आप 10 अप्रैल को एग्जिट नहीं करेंगे, <laughs> आप आप देखेंगे मैं उस गोल के कितना नज़दीक हूँ, आप उसको ग्रेजुअली एग्जिट करेंगे।
हाँ। हाँ। हम्म।
और कुछ चीज़ों में आपको ये डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, मेरी कोर होल्डिंग कौन सी है और मेरी सैटेलाइट या साइक्लिकल होनी। तो अब जैसे कुछ सेक्टर हैं विवेक जो ना सिक्लिकल है, वहाँ आप 10 साल का व्यू नहीं ले सकते।
हाँ। हाँ।
अब जैसे स्टील है, टाटा स्टील 2009 में भी ढाई सौ रुपये था, 2019 में भी ढाई सौ था, पूरी साइकिल एक साल में आ गई और फिर अब वापस आ गया आठ नौ सौ रुपये पे।
हाँ। हाँ। हम्म।
तो वहाँ पे आपको बहुत क्लियर होना है कि ये मेरा उसमें और रुक जाऊँ, थोड़ा पैसा और बन जाए, वैसा नहीं करना। आपका क्लियरली डिफाइंड होना चाहिए कि मैं अगर सिक्लिकल कॉल ले रहा हूँ तो मैं इस लेवल पे निकलूंगा, इस लेवल पे एंटर करूँगा। वो डिसिप्लिन बहुत ज़रूरी है कि अभी अब लोगों को लग रहा था पंद्रह सौ पे टाटा स्टील अब अठारह सौ आएगा, फिर इक्कीस सौ आएगा, पर अगर आपका आपको पता है, आपने ये देखा है साइकिल, डीएलएफ देखिए आप, रियल एस्टेट की साइकिल अब शुरू हुई है, ग्यारह सौ रुपये दो हज़ार सात में होता था, राइट।
अच्छा। हम्म। हम्म।
ऑटो है, चार साल आप देखिए रिटर्न नहीं बना है, मारुति उसी भाव पे है, हीरो मोटोकॉर्प तीन हज़ार के भाव पे था दो हज़ार सोलह में। तो ऑटो का चार साल, अब सबको सडनली ऑटो अच्छा लग रहा है, तो ऑटो में लेकिन एग्जिट स्ट्रेटेजी आपकी होनी चाहिए, सिक्लिकल सेक्टर।
हम्म।
तो मेरा ये मानना है कि Buy and hold and buy to sell defined होना चाहिए।
ओके।
हाँ, तो ऐसा नहीं है कि सब कुछ बाय टू सेल है, ऐसा नहीं है कि सब कुछ बाय टू होल्ड है।
हाँ।
आप उसको क्लियरली सेगमेंट कर दीजिए, ये मैं दस साल रखने वाला हूँ। हाँ, थीसिस चेंज हो गई तो एग्जिट करूंगा। अगर फंडामेंटली कुछ प्रॉब्लम आ गई, मान लीजिए मेरे पास फार्मा कंपनी है, यूएस एफडीए का अलर्ट आ गया, एक साल के लिए बैन लग गया, तो अब मैं अगर सोचूं कि मैं मैं मेरा मेरा तो कोर पोर्टफोलियो था जी, मैं इसको नहीं एग्जिट करूंगा, तो वो गलत स्ट्रेटेजी। अगर इवेंट से आपको लगता है आपका हाइपोथेसिस चेंज हो गया है तो उसको उसको करेक्ट करिए, अदरवाइज उसको रखिए लंबा। आ, और टेम्परेरी प्रॉब्लम अपॉर्चुनिटी है।